इस वक्त बड़ी खबर मिल रही है कन्नौज से, जहां कन्नौज में कोरोना मुहिम को एक बड़ा झटका लगा है। दरअसल पुलिस की दबंगई का मामला यहां से सामने आया है, जहां पर ड्यूटी पर जा रहे स्वास्थ्यकर्मी को पुलिस ने पीटा है। तो स्वास्थ्यकर्मी ने पुलिस को आईकार्ड दिखाया था। सौरिख थाना क्षेत्र का मामला है। तो कोरोना वॉरियर्स जो लगातार फ्रंट फुट पर आकर कोरोना से जंग को लड़ रहे हैं, लेकिन इस बीच कन्नौज से ये खबर सामने, जहां पर कोरोना मुहिम को झटका लग रहा है, क्योंकि पुलिस की दबंगई यहां से देखने को मिली है। और ड्यूटी पर जा रहे स्वास्थ्यकर्मी ने जब पुलिसकर्मी को अपना आईकार्ड दिखाया, उसके बावजूद भी इस स्वास्थ्यकर्मी को पीटा गया है। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं, कन्नौज के सौरिख थाना क्षेत्र का मामला है, जहां पर स्वास्थ्यकर्मी ड्यूटी पर जा रहा था, अपना आईकार्ड दिखाया और जाने की इजाजत यहां पर मांगी, लेकिन उसके बावजूद भी जाने नहीं दिया। उल्टा पुलिसकर्मी ने यहां अपनी दबंगई दिखाई और न सिर्फ दबंगई दिखाई बल्कि जमकर पिटाई भी यहां पर स्वास्थ्यकर्मी की की गई है। तो जहां एक तरफ चाहे वो पुलिसकर्मी हो या फिर स्वास्थ्यकर्मी हो, फ्रंट फुट पर आकर कोरोना वॉरियर्स ये जो लगातार इस जंग में जीत दिलाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो वहीं इस बीच ये खबर कन्नौज से सामने आई है। अमित कुमार मिश्रा हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। अमित, दोनों ही पुलिसकर्मी या फिर स्वास्थ्यकर्मी दोनों ही फ्रंट फुट पर आकर कोशिश कर रहे हैं कि कोरोना का जो खात्मा है वो कैसे किया जाए, लेकिन फिलहाल जो ये खबर सामने आई है वो बतला रही है कि पुलिसकर्मी अपनी दबंगई से बाज नहीं आ रहे।
जी बिल्कुल, अगर कोरोना वायरस की बात करी जाए तो दोनों ही अपने काम में पूरी तरह से काम निभा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पुलिस को इन सब चीजों को देखना पड़ेगा कि स्वास्थ्यकर्मी जो उनसे कंधा से कंधा मिलाकर बल्कि उनसे आगे दो कदम चलकर कोरोना वायरस का रूप अपना रहे हैं। और इस जो लड़का था, जो स्वास्थ्यकर्मी था, इसने अपना आइडेंटिटी कार्ड भी दिखाया, अपना पहचान पत्र भी बनाया और अपने सीनियर से बात कराने की भी बात करी, लेकिन बावजूद उसके पुलिसकर्मियों ने वहां पर उसकी एक नहीं सुनी और उसकी लाठियों से पिटाई कर दी। तो ऐसे में कई बड़े सवाल खड़े होते हैं, क्योंकि कन्नौज पुलिस को लेकर पिछले कुछ समय में कुछ तस्वीरें ऐसी भी सामने आई हैं कि उनकी दबंगई की तस्वीर सामने आई है। शासन की तरफ से भी 40 जिले ऐसे नामित किए गए जिसमें जो शासन ने बताया कि वहां पर स्थिति अच्छी नहीं है लॉकडाउन को लेकर, जिसके बाद अब इस तरह की तस्वीर आना तो कहीं ना कहीं कन्नौज पुलिस की जो साख है उस पर लगातार बट्टा लगाते जा रहे हैं इस तरह के पुलिसकर्मी। जी
बिल्कुल, जाहिर तौर पर हमें देखा जाए तो पुलिसकर्मियों पर भी दबाव है, क्योंकि मामले सामने आ रहे हैं, असंतोषजनक जब रिपोर्टें सामने आ रही थी तो उन पर भी दबाव है, कड़े निर्देश दिए गए हैं कि किसी को आने जाने ना दिया जाए। लेकिन इस तरह का कदम, इस कदम को लेकर यहाँ पर जरूर यहाँ पर निंदा की जा रही है।
जी बिल्कुल, बता दें ये निंदनीय कदम भी है, क्योंकि जब वो अपना पहचान पत्र दिखा रहा है, अपने सीनियर से बात करा रहा है, उसकी गाड़ी में भी पहचान पत्र चिपका हुआ था।
अमित, रोकना चाहेंगे, कृष्ण स्वरूप सीएमओ हमारे साथ यहाँ पर जुड़ गए हैं, डॉक्टर कृष्ण स्वरूप हमारे साथ जुड़ गए हैं। कृष्ण स्वरूप जी, दोनों पर जिम्मेदारी है, लेकिन क्या पुलिसकर्मी को इस दौरान यहाँ पर स्थिति को समझना नहीं चाहिए था? आईकार्ड दिखाया गया लेकिन उसके बावजूद भी दबंगई सामने आई है।
जी बिल्कुल, ऐसा है कि अगर कर्मचारी ने हमारे स्वास्थ्य विभाग द्वारा इशू आईकार्ड दिखा दिया था, उसके बाद भी डंडा चला देना ये बहुत ही गलत रवैया है और इसके लिए हमने जो है तुरंत कप्तान साहब को सूचित किया था। उन्होंने कहा कि इस तरह की घटना हुई है तो इस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
क्या आपको इस बात की जानकारी लगी है कि आखिरकार क्या कहते हुए पुलिसकर्मी ने रोका था? क्योंकि आईकार्ड तो दिखाया गया था, ड्यूटी की जानकारी भी दी गई थी।
वहां इनका बैरियर लगा था और ये मोटरसाइकिल से आ रहा था, तो पुलिस कर्मी जो वहां पे कांस्टेबल पोस्टेड था उसने इनको रोका, ये रुक गया और रुकने के बाद इसने अपना आईकार्ड गले में डाले हुए था वो दिखाया, तो उसके बावजूद भी उन्होंने देखने के बाद कहा कि मतलब जैसा वो बता रहा है कि ये आईकार्ड है वो तुम्हारा विभाग द्वारा इशू है, डीएम द्वारा इशू होना चाहिए, इस तरीके का उसने शायद कहा।
जी।
जबकि स्वास्थ्य विभाग द्वारा जो आईकार्ड जारी है वो सफिशिएंट है कर्मचारी के लिए।
जी।
तो इस बात पर उनकी दोनों की जो भी बहस हुई हो उस पर उसने डंडा चला दिया और उसको दो जगह चोट आई, उसका फोन भी टूट गया और उसका मेडिकल लीगल किया गया है सीएससी पर, और आगे कप्तान साहब ने आश्वासन दिया है कि इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
यानी कि एक्शन लिया जाएगा जिस पुलिसकर्मी ने दबंगई दिखाई है।
जी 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 बिल्कुल, कप्तान साहब ने आश्वासन दिया है कि पुलिसकर्मी के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
लेकिन अभी तक हम जैसा कि देखें, कई जगह जब पुलिसकर्मी पहुंचे, स्वास्थ्यकर्मी पहुंचे तो उनकी पिटाई की गई है। ये पहला ऐसा मामला अभी तक सामने आया है जहां पर स्वास्थ्यकर्मी की ही पुलिसकर्मी ने पिटाई कर दी। अब ऐसे में अब इस तरह के मामले सामने ना आए, ये यहाँ पर अब सुनिश्चित करना होगा।
जी बिल्कुल, क्योंकि दोनों ही लोग ड्यूटी कर रहे हैं, पुलिस वाले भी अपने 24 घंटे ड्यूटी कर रहे हैं और स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी भी अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, तो दोनों में सामंजस्य होना बहुत जरूरी है और कोशिश की जा रही है कि अगर जिसकी भी गलती हो वो अपना स्वीकार करे और उसके हिसाब से मतलब सामंजस्य बना के दोनों लोग काम करें।
बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कृष्ण स्वरूप जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो कन्नौज का मामला है जहां पर एक पुलिसकर्मी की दबंगई देखने को मिली है। दरअसल कोरोना वॉरियर्स जो लगातार लोगों की मदद कर रहे हैं और एक खतरा अपने आप में मोल ले रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कई जगहों से ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां पर कभी पुलिसकर्मियों की पिटाई कर दी जाती है तो कभी स्वास्थ्यकर्मियों की। और ऐसा ही एक मामला कन्नौज से जहां पर पुलिसकर्मी ने स्वास्थ्यकर्मी की ही पिटाई कर दी।
सर मैं सुबह आ रहा था यहाँ नंगला भारत से, मेरी कोविड-19 के दौरान ड्यूटी लगी हुई है और मुझे ये बैरिकेटिंग लगी है, यहाँ पे रोका गया। वो मुझसे कुछ पूछने के बावजूद पूछा कुछ नहीं गया, केवल दो पुलिस वाले थे, एक कौशल किशोर दिनौरिया और एक लवी कुमार, दोनों ने मेरे ऊपर लाठी बरसा दी। मैं तो बाइक से गिर गया होता, वो तो पैर लग गया, बच गया। और सर रोज की ड्यूटी है और रोज मैं बताता हूँ, पता नहीं आज कैसे एकदम अचानक मारने लगे।